तो यार Multios of Madness movie के end में क्यों Wanda ने खुद को sacrifice कर दिया था तो यार इसके लिए मेरे पास एक theory है तो Wanda ने काफी लोगों को torture किया था Westview में उसकी खुद की happy life के लिए पर जब उसे realize हुआ कि ये सब गलस है तो वो इन सब चीजों को fix करके इन से काफी दूर चली गई थी तो फिर यही same चीज की उसने Multios of Madness movie में नहीं की तो Wanda की main power है mind control जैसा कि हमने Age of Ultron movie में देखा है तो जब Wanda अपनी mistakes के लिए guilty feel कर रही थी तो अर्थ 838 वाली Wanda ने 616 वाली Wanda का mind control किया हो और उससे ही सारी dark world को destroy और खुद को sacrifice करवाया हो तो ये थेयरी हो सकती है